Hey guys, welcome to agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस आज हम एक और यहाँ पर अर्थमेटिक का सेशन लेके आ गए हैं। आज है लेक्चर फोर। अगर आपने पहले के तीन लेक्चर नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में आप देख सकते हैं कि बहुत ही हमने बेसिक लेवल से यहाँ पर अर्थमेटिक शुरू किए है, जिसे हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी कहते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस यहाँ पर, क्योंकि लगभग ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर जो है यहाँ पर वो पार्ट बी के सेक्शन में आएगा, जिसमें कि इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग और यहाँ पर जनरल अवेयरनेस है। तो यहाँ पर पार्ट फोर है आज। आज हम पढ़ेंगे यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से पहले यहाँ पर टेलीग्राम चैनल है गाइस Agriculture IQ ऑफिशियल, जिसमें कि मेरी हर पीडीएफ और साथ ही साथ जो आ, जो आने वाली पीडीएफ हैं और जो आ चुकी हैं वो सब यहाँ पर आपको मिलेगा Agriculture IQ ऑफिशियल। तो join the Telegram channel today. अब बात करते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन जैसे मैंने बताया आपको कि अगर इससे सवाल आएंगे तो डेफिनेटली आपके फुल मार्क्स आ सकते हैं, क्योंकि बहुत ही सिंपल टॉपिक है और थोड़ी आपको चीज़ें ध्यान में देनी है, जिससे कि जो अगर तीन से चार क्वेश्चन आ गए तो आपके मैक्सिमम यानी कि चार में से बिल्कुल चार नंबर ये गारंटी के साथ यहाँ पर आ जाएंगे। तो अब देखते हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती क्या है, यहाँ पर बेसिक से चलते हैं। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन वो होती है जिन इक्वेशन की जो हाईएस्ट पावर है वेरिएबल वो दो होते हैं यहाँ पर, और उनको इस तरीके से यहाँ पर इस फॉर्म में लिखा जाता है, यानी कि a x square plus b x plus c equal to zero यहाँ पर लिखा रहता है। तो उनको बोलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब जनरली हम यहाँ पर बेसिक से चलेंगे कि इनको सॉल्व कैसे करते हैं। सॉल्व करने का आपको बहुत, अगर आप मैथ्स बैकग्राउंड से तो आपको पता होगा कि यहाँ पर जो टेंथ ट्वेल्थ में है वो इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन आते थे। तो पहले इनको सॉल्व करते हैं कि इनको कैसे करते थे। जैसे कि आपने ब-, हमने बोला कि a x square plus b x plus c equal to zero की फॉर्म में लिखते हैं, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर। और ये यहाँ पर देखिए ए और जो ये बी है यहाँ पर ये कॉफिशिएंट है, ये यहाँ पर कॉफिशिएंट है, और जो सी है यहाँ पर ये कांस्टेंट है, यानी कि ये जो सी यहाँ पर यानी कि सिक्स है। तो अब अगर हम कहेंगे यानी कि a x square plus b x plus c equal to zero, यहाँ पर इसमें ए यहाँ पर अगर हम बोलेंगे तो वो है फाइव और बी है यानी कि इलेवन और जो सी है यानी कांस्टेंट वो है सिक्स। ये आपको ध्यान में रखना है। अब जनरली आप इसको निकालते कैसे, इसके जो फैक्टर निकालते हैं तो जनरली यहाँ पर जो इन दोनों को यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं फाइव और सिक्स को, और इनके फैक्टर निकालते हैं। तो वैसे तो फैक्टर हमको पता है कि ये थर्टी आएगा यहाँ पर, और फिर उसका आएगा फैक्टर फाइव और सिक्स, यहाँ पर फैक्टर आएंगे। तो अब ये आपने जनरली मेथड यहाँ पर सीखा होगा बचपन में, यानी कि ये ऐसे करते थे five x plus eleven x plus six. अब फिर यहाँ पर फाइव को यहाँ पर कॉमन लेते थे फाइव एक्स को, तो एक्स प्लस वन यहाँ पर आता था और यहाँ पर आता था सिक्स।
Six x plus one generally आता था। तो यहाँ पर ये फैक्टर यहाँ पर सेम हो गए, फिर आता था एक्स प्लस वन और यहाँ पर फाइव एक्स प्लस सिक्स, ये आपने जनरली सीखा होता था। और यहाँ पर फिर यहाँ पर आप कंपेयर करते थे यहाँ पर x plus one equal to zero, फिर आते थे आपके फैक्टर एक्स माइनस वन और फिर यहाँ पर इस तरीके से फाइव एक्स माइनस सिक्स, तो यहाँ पर ये आते थे माइनस सिक्स बाय फाइव। इस तरीके से आपने जनरली मेथड सीखा होगा। पर यहाँ पर अब थोड़ा चेंज आता है कि यहाँ पर अब आपके पास यहाँ पर टाइम लिमिट रहती है, तो जनरली आप इस मेथड को यहाँ पर नहीं अपनाते क्योंकि ये बहुत टाइम टेकिंग है और आप फैक्टर लगाने में पूरा दिन नहीं लगा सकते। तो यहाँ पर क्विक मेथड है यहाँ पर कि सिंपल है, यहाँ पर कुछ यहाँ पर साइन का खेल है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख लेते हैं पहले टाइप किस टाइप से यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं। तो जनरली इस टाइप से यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं कि यहाँ पर आपको डायरेक्शन दी जाती है और यहाँ पर दिए जाते हैं कि ये आपके ऑप्शन है और इस तरीके से यहाँ पर ये दो इक्वेशन रहती है और आपको बताना पड़ता है इसके यहाँ पर दो फैक्टर निकलते हैं, इसके भी यहाँ पर दो फैक्टर, दोनों को हमको कंपेयर करना पड़ता है, बताना पड़ता है कि इन ऑप्शंस में कौन सा सही है। तो ये है यहाँ पर आजकल के जो क्वेश्चन आते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन से। अब हम देखते हैं यहाँ पर कि आप इसको कैसे कर सकते हैं क्विकली। तो जनरली है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्लस का साइन है और ये प्लस का साइन है, तो यहाँ पर साइन जो ट्रिक है वो जनरली हम अपनाएंगे। तो साइन के खेल से आप बिल्कुल बहुत ही जल्दी से यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर जनरली हमें यहाँ पर एक ट्रिक देखनी है, ये है यहाँ पर plus plus minus minus plus minus plus minus, जो उसके यहाँ पर फैक्टर आएंगे उनका जो साइन होगा वो होगा ये जनरली ऊपर चल जाएगा, माइनस माइनस ये फिर नीचे, प्लस प्लस फिर ये फिर नीचे, प्लस माइनस और ये माइनस प्लस। यहाँ पर ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ पर कि जो ये है कि जो ये प्लस प्लस है, यानी कि जो ये वाले साइन है प्लस प्लस, उनका जब हम फैक्टर निकाल लेंगे तो हमेशा माइनस माइनस ही आएगा। जैसे हमने अभी इस सवाल में निकाला था तो हमारे जो आंसर आया था वो जनरली माइनस वन आया था और दूसरा आया था माइनस सिक्स बाय फाइव। तो यानी कि ये, ये जो ट्रिक है वो डेफिनेटली यहाँ पर काम करती है। तो जनरली आपको ये, अब ये जो हमने अभी ट्रिक बनाई है वो कैसे है, तो जनरली आपको करना क्या है, plus plus minus minus simple, फिर करना है प्लस माइनस प्लस माइनस। ये जब आपको आ गया है तो आपने डेफिनेटली यहाँ पर जो नीचे वाला है उसको ऊपर, फिर यहाँ पर जो समान रूप से यहाँ पर उतार देने हैं नीचे, फिर ये एंड then ये। I hope आप सीख गए होंगे। और अब निकालते हैं कि अब इसको कैसे हम एप्लीकेबल करें क्वेश्चनों में। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर माइनस और यहाँ पर माइनस साइन है, तो हमने यहाँ पर किया था plus minus plus minus plus plus और माइनस माइनस। अब यहाँ पर देखिए माइनस माइनस साइन है तो माइनस माइनस साइन का हो जाएगा यहाँ पर प्लस माइनस, तो प्लस और माइनस का जो आएगा वो जनरली आएगा यहाँ पर। तो देखते हैं यहाँ पर क्या क्या आएगा।
तो हम अब निकालते हैं इनका, बहुत ही जल्दी यहाँ पर जल्दी से यहाँ पर निकाल देते हैं। तो यहाँ पर जनरली हम करेंगे तो इन दोनों को जैसे मैंने कहा था आपको कि मल्टीप्लाई कर देना है, सिक्स और थर्टी फाइव दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कुछ आएगा। तो हम जनरली बहुत फास्ट तरीके से यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या यहाँ पर फैक्टर आएंगे। थ्री टू जो सिक्स और ये टू और यहाँ पर फाइव और ये सेवन वन जो सेवन, यानी कि थ्री टू जो सिक्स फाइव सेवन जो थर्टी फाइव, इस तरीके से नहीं आएगा। टू फाइव जो टेन, थ्री सेवन जो ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर जनरली जो आ रहा है वो आ रहा है ट्वेंटी वन और टेन। तो ट्वेंटी वन और टेन यहाँ पर जो आ गए हैं फैक्टर, तो यहाँ पर ट्वेंटी वन और टेन यहाँ पर आ गया है। तो जैसे कि हमने कहा था कि जो माइनस माइनस का है वो है प्लस माइनस, तो यहाँ पर प्लस माइनस हम कर देते हैं, प्लस माइनस, और यहाँ पर सिंपली इसके डिवाइड में सिक्स, यानी कि ए हमेशा यहाँ पर नीचे रहेगा। यहाँ पर काटेंगे इसको अगर हम तो आ जाएगा सेवन बाई टू और आ जाएगा माइनस फाइव बाई थ्री। बहुत ही सिंपल तरीके से आपका आंसर आ गया। I hope आपको आ गया होगा। सिंपली यहाँ पर दोबारा देख लेते हैं। यहाँ पर ये आपकी इक्वेशन है। हमने आपको कहा था कि यहाँ पर जो कांस्टेंट है उन दोनों को इंटू कर दीजिए, तो सिक्स और थर्टी फाइव का इंटू करके यहाँ पर इससे अच्छा है हम इसको एलसीएम में लिख देंगे। यहाँ पर फैक्टर ऐसे लाने हैं जो यहाँ पर इलेवन आ सके, तो यहाँ पर फैक्टर यहाँ पर आ गए हैं हमारे ट्वेंटी वन और टेन, क्योंकि हमने प्लस माइनस जो साइन है, साइन का हमने ट्रिक सीखी थी, तो माइनस माइनस का आएगा प्लस माइनस। तो यहाँ पर जनरली यहाँ पर आप ट्वेंटी वन और यहाँ पर टेन आप लिख दीजिए, टेन आपने लिख दिया है और सिंपली यहाँ पर सिक्स आपका आ जाएगा और यहाँ पर काट के यहाँ पर सेवन बाई टू और माइनस फाइव बाई थ्री आपका सिंपली आ जाएगा। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है आपका, तो अब हम यहाँ पर क्वेश्चनों में आते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे। तो यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए इक्वेशन दे रखी है दोनों, और यहाँ पर देखो प्लस प्लस का यहाँ पर सिंपली यहाँ पर रोल है। तो देख लेते हैं यहाँ पर कि किस तरीके से आएगा सवाल। अब हमने देखा तो यहाँ पर देखिए साइन यहाँ पर प्लस प्लस के हैं, तो देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या आएगा। प्लस प्लस के साइन है तो जनरली यहाँ पर जो आंसर आएगा वो माइनस माइनस में आएगा।
गाइस ट्रिक यहाँ पर सिंपली है प्लस माइनस प्लस माइनस, अब है प्लस प्लस और माइनस माइनस, देन है आपका ये ऊपर आ जाएगा माइनस माइनस, ये प्लस प्लस माइनस प्लस और ये प्लस माइनस। सिंपली ये ट्रिक थी। अब हम देखते हैं क्वेश्चन में कैसे इसको एप्लीकेबल करें। गाइस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, जो साइन है वो थोड़ा गलत हो गए थे, तो जो सही फॉर्मेट है वो है plus minus plus minus. Simple यहाँ पर प्लस माइनस प्लस माइनस करना है पहले, देन है आपका प्लस प्लस माइनस माइनस, और सिंपली आपको इसको एज इट इज़ यहाँ पर नीचे वाला ऊपर माइनस माइनस, अब इसको अल्टरनेट यानी कि इस तरीके से प्लस प्लस माइनस प्लस और ये प्लस माइनस आपका आ जाएगा। ये आपको करेक्ट रखना है, थोड़ा यहाँ पर गलती हो गई थी वो आपको ध्यान देना है, तो सही फॉर्मेट ये है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको आपको ध्यान देना है, क्योंकि आगे यहाँ पर मैं सीधा आपको जो साइन है वो बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए प्लस प्लस यहाँ पर दे रखा है प्लस प्लस, तो यहाँ पर जो साइन आएंगे वो माइनस माइनस के आएंगे। तो जनरली यहाँ पर 25 के फैक्टर निकालेंगे हम, तो 5 और 5 आएगा, तो 5 और 5 यहाँ पर माइनस माइनस हम लिख देंगे, ये आपके फैक्टर आ गए। देखिए आपने कितना आसान है यहाँ पर फैक्टर निकालना। फिर यहाँ पर नीचे वाली उसमें वैल्यू में देखा आपने y, तो यहाँ पर 190 के अगर हम फैक्टर निकालेंगे जल्दी से 190 के फैक्टर निकालेंगे तो 190 के आप लिखा देंगे फाइव थ्री जो फिफ्टीन, फाइव एट जो फोर्टी, टू नाइनटीन और नाइनटीन वन जो नाइनटीन, यानी कि 10 और 19 आपका फैक्टर आ गए, 10 19 यहाँ पर फैक्टर आ गए, यानी कि माइनस और ये 19। अब दोनों को कंपेयर करेंगे। अब कंपेयर कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर, अब कंपेयर करने के लिए हम जनरली यहाँ पर माइनस फाइव माइनस फाइव आपका आया और आपका आया माइनस टेन और माइनस नाइनटीन। तो जो पहला नंबर है उन दो, उनको कंपेयर करेंगे हम इन दोनों नंबर से। तो आपको पता होगा, अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, यहाँ पर जो माइनस में जितना छोटा नंबर होगा वो उतना ही बड़ा होगा। जैसे माइनस टू और माइनस फोर में बड़ा यहाँ पर माइनस टू होगा, और आपको लगेगा यहाँ पर टू और फोर में तो यहाँ पर बड़ा फोर है, पर जब माइनस आ जाता है तो जितना छोटा नंबर होता है वो उतना ही बड़ा होता है, ये आपको पता होगा। अगर नहीं पता है तो मैंने बता दिया यहाँ पे। तो यहाँ पर जनरली हम देखेंगे यहाँ पर माइनस फाइव माइनस फाइव और माइनस टेन माइनस नाइनटीन। अब हमने कहा कि जो पहला नंबर है उसको यहाँ पर कंपेयर करेंगे दोनों यहाँ पर वाई से, इससे और इससे। माइनस फाइव यहाँ पर माइनस टेन से अगर हम कंपेयर करेंगे तो माइनस फाइव यहाँ पर बड़ा है, माइनस नाइनटीन से भी ये बड़ा है। दोबारा अगर हम कंपेयर करेंगे माइनस फाइव से तो ये बड़ा है यहाँ पर, तो यानी कि सिंपल यहाँ पर आंसर आ जाएगा हमारा कि x बड़ा है y से।
एक्स बड़ा है यहाँ पर वाई से, सिंपल आपका आंसर आ जाएगा। I hope आपको क्लियर हो रहा होगा। जब आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे, मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे इसको थोड़ा 10 से 12 क्वेश्चन दे दूंगा, तो आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही जल्दी यहाँ पर लगभग 15 से 20 सेकंड में आपका आंसर आ जाएगा और आप यहाँ पर जो पॉइंट है, यहाँ पर जो मार्क्स है वो गैदर कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। ये है आपका माइनस माइनस, तो माइनस माइनस साइन है यहाँ पर, जल्दी से हम देखते हैं यहाँ पर ट्रिक से यहाँ पर आया प्लस माइनस इसका जो फैक्टर आएंगे। अब 40 का अगर आप यहाँ पर फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पर फाइव एट जा टू फोर जा फोर वन जा फोर, तो यहाँ पर फैक्टर आ गए हैं यहाँ पर। तो इसके फैक्टर आएंगे यहाँ पर 4 और 10, यहाँ पर फैक्टर आ जाएंगे 4 और यहाँ पर 10, 10 और 4 यहाँ पर जनरली आ गए। नेक्स्ट हम देखेंगे यानी कि ये प्लस का है, ये माइनस का है। 40 का अगर हम निकालेंगे सिमिलरली यहाँ पर फोर टू जा एट, यानी कि 10 और आपका 8 यहाँ पर फैक्टर आ गए। नहीं गाइस, यहाँ पर आ जाएगा इसका 20 और 2 से यहाँ पर बन रहा है, 20 और 2 यहाँ पर फैक्टर आ जाएंगे। अब कैसे आए यहाँ पर देखिए, फाइव एट जो यहाँ पर फाइव टू जो टेन, टेन टू जो ट्वेंटी और ट्वेंटी माइनस टू, तो यानी कि ये बहुत ही जल्दी यहाँ पर आ जाएगा। अब आप दोनों को कंपेयर करते हैं यहाँ पर गाइस, यहाँ 10 को अगर हम कंपेयर करेंगे 20 या माइनस टू से, तो 10 यहाँ पर बड़ा है 20 से, 10 बड़ा है और यहाँ पर माइनस टू से भी ये बड़ा है। माइनस फोर की अगर हम बात करें तो यानी कि माइनस फोर और ट्वेंटी में से ट्वेंटी बड़ा है। तो जनरली अगर गाइस यहाँ पर अगर ऐसे आता है, अभी आपने देखा 10 बड़ा है तो हमने यहाँ पर जनरली ग्रेटर दिख दिया एक्स, ये वाई है। अब यहाँ पर देखिए 20 की अगर हम बात करें तो 20 यहाँ पर बड़ा है माइनस फोर से, 20 माइनस फोर से बड़ा है, तो ये साइन आ जाएगा ऐसे। और जैसे यहाँ पर दोनों मुंह आपस में टकराए फेस टू फेस, तो आपका सिंपल ही आ जाएगा सी एन डी, आंख बंद करके, तब आपको जाना ही नहीं है आगे। बात चीज़ समझ में आ रही है, यानी कि ई आपका आंसर, यानी कि relationship can not be establish, can not determine, C and D आपका आंसर आ जाएगा। फिर से देख लेते हैं यहाँ पर आपके साइन आए थे यहाँ पर माइनस फोर टेन, फिर आए थे आपके साइन टू माइनस ट्वेंटी। तो जनरली आपने देखा कि पहले आ रहा था एक्स बड़ा आ रहा था, फिर 20 से हमने किया तो 20 यहाँ पर बड़ा आ गया, तो 20 बड़ा आ गया, तो फेस यहाँ पर दोनों सेम यानी आपस में आ गए, यानी कि ग्रेटर फिर स्मॉलर, तो यानी कि relationship can not be established. दूसरा क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर जल्दी से।
अब है यहाँ पर माइनस प्लस, माइनस प्लस का हमने बताया यहाँ पर प्लस प्लस आएगा आपका फैक्टर। तो फाइव और सिक्सटी थ्री को जल्दी से कर देते हैं, यहाँ पर फैक्टर निकाल देते हैं। तो फाइव वन जा फाइव, सेवन नाइन जा नाइन, और यहाँ की थर्टी फाइव और नाइन आपके फैक्टर आ जाएंगे, थर्टी फाइव और नाइन आपके फैक्टर आ जाएंगे एक्स। अब देख लेते हैं वाई यानी कि फिफ्टीन और एटीन, जल्दी से हम कर देते हैं फिफ्टीन और एटीन के फैक्टर। तो थ्री फाइव जा थ्री सिक्स जा फाइव वन जा फाइव और सिक्स वन जा सिक्स, थ्री टू फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी। तो इसके जो फैक्टर आएंगे गाइस वो है आपका टेन और ट्वेंटी सेवन इसके फैक्टर आ जाएंगे। अब कैसे आया ये टेन और ट्वेंटी सेवन? अब जनरली हमने किया थ्री थ्री जो नाइन, नाइन थ्री जो ट्वेंटी सेवन और फाइव टू जो टेन, तो यानी कि ट्वेंटी सेवन और टेन आपके फैक्टर आ गए। चीज़ें समझ में आ रही है गाइज। यहाँ पर अब जब हम कंपेयर करेंगे यानी थर्टी फाइव ट्वेंटी सेवन से बड़ा है, थर्टी फाइव टेन से बड़ा है, नाइन यहाँ पर ट्वेंटी सेवन यहाँ पर ये बड़ा छोटा हो गया यहाँ पर, तो अगेन यहाँ पर जो आंसर आ जाएगा आपका, तो आप देख सकते हैं एक उसमें एक्स बड़ा है, एक उसमें वाई बड़ा है। नहीं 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 नहीं, तो दोबारा देख लेते हैं। यहाँ पर जो फैक्टर आए आपके, एक चीज़ यहाँ पर हमने गड़बड़ी कर दी है कि थर्टी फाइव और नाइन जो फैक्टर आए उसको जनरली हमने फाइव से डिवाइड नहीं किया। ये थोड़ी कॉमन चीज़ है गाइस, ये आपको ध्यान देना है, मैंने भी ध्यान नहीं दिया यहाँ पर। तो सेवन और नाइन और फाइव यानी कि वन पॉइंट एट यहाँ पर फैक्टर आ गए। दूसरे केस में हमने देखा था यहाँ पर जो फैक्टर थे वो टेन और ट्वेंटी सेवन थे, टेन फिफ्टीन से करेंगे और ट्वेंटी सेवन फिफ्टीन से, तो जनरली आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स और ये आ जाएगा वन पॉइंट एट। तो दोनों को कंपेयर करेंगे सेवन और ज़ीरो पॉइंट सिक्स, तो यहाँ मतलब सेवन है वो बड़ा है यहाँ पर, और यहाँ पर अगर वन पॉइंट एट को यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सिक्स यहाँ पर वो करेंगे तो यहाँ पर अगेन यहाँ पर वन पॉइंट एट बड़ा है, और वन पॉइंट एट से वन पॉइंट एट तो ये बराबर है। तो आपका सिंपली यहाँ पर आंसर आ जाएगा x बड़ा भी है और इक्वल टू है y से। गाइस जैसे मैंने यहाँ पर ध्यान नहीं दिया है, वैसे भी आप, आप बिल्कुल मत करिए कि आपको यहाँ पर देखना है कि एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, यानी कि ए जो है उसको भी आपने लिखना है। जनरली यहाँ पर ये होता है यहाँ पर फॉर्मूला होता है, और यहाँ पर c by b by a हम जनरली करते हैं, तो आपने देखा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका माइनस प्लस अगेन आ गया है, तो यानी कि प्लस प्लस साइन आएंगे, तो थ्री वन जा थ्री यहाँ पर, तो थ्री प्लस वन आ गया इसका factor, three plus one factor, three plus one, और यहाँ पर जो थ्री से हम ये कर देंगे तो वन और वन बाय थ्री। नेक्स्ट में यहाँ पर फिफ्टीन, फाइव और थ्री आ गया आपका फैक्टर, फाइव और थ्री, ये आ जाएगा वन बाय थ्री और ये आ जाएगा वन बाय फाइव। तो वन और वन बाय थ्री में यहाँ पर जो बड़ा है वो है वन, वन और वन बाय फाइव में वन, और ये वन बाय थ्री यानी कि वन बाय थ्री में इक्वल हो जाएगा, और वन बाय थ्री और वन बाय फाइव में जो बड़ा है आपका वन बाय थ्री। तो जनरली जो आपका आंसर आएगा वो है x बड़ा है अगेन और बराबर है y से, ये आपको ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। अब है यहाँ पर प्लस प्लस यानी कि जो साइन आएंगे वो माइनस माइनस के हैं। फोर्टी फाइव तो जनरली ये आपने देखना है, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव के फैक्टर निकालेंगे तो फाइव और नाइन माइनस फाइव नाइन, एटी एट के निकालेंगे तो एटी एट के आप निकालेंगे इलेवन एट जा एट वन जा एट, इलेवन और एट जनरली आ गए। अब आप बोलोगे कि आपने इसमें अपॉन में ए तो लिखा ही नहीं, तो ए में यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है, अगर आप वन भी लिखेंगे तो आंसर फाइव ही आएगा, माइनस फाइव। तो जल्दी से कंपेयर कर लेते हैं, माइनस फाइव और माइनस इलेवन में बड़ा है माइनस फाइव, माइनस फाइव और माइनस एट में माइनस फाइव, माइनस नाइन और माइनस इलेवन माइनस नाइन और माइनस नाइन और माइनस एट में बड़ा है आपका माइनस एट। तो जनरली यहाँ पर आंसर आ जाएगा सी एंड डी, आंख बंद करके। चीज़ें गाइज आपको समझ में आ रही है कि आपने पहले को दोनों से कंपेयर किया, फिर यहाँ पर माइनस नाइन को दोनों से कंपेयर किया, फिर माइनस इलेवन को यहाँ पर दोनों से कंपेयर किया, माइनस एट को यहाँ पर दोनों से कंपेयर किया, जब तक आपका आंसर नहीं आता। तो यहाँ पर जो साइन है वो एक ग्रेटर भी है, यानी एक्स ग्रेटर भी है, और दूसरे केस में वाई ग्रेटर है, तो ऐसा नहीं आ सकता है, तो यहाँ पर सी एंड डी जनरली आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। ये है दोबारा यहाँ पर प्लस प्लस है, तो यानी कि जो फैक्टर है वो माइनस माइनस में आएंगे, तो जो फैक्टर आएगा वो जनरली आएगा six plus one, six six और वन आ जाएगा आपका माइनस सिक्स माइनस वन, तो ये लिख दिया, यानी कि माइनस टू और माइनस वन बाय थ्री।
तो नेक्स्ट देखते हैं हम, तो आपके जो फैक्टर थे वो थे माइनस टू और माइनस वन बाई थ्री। दूसरे में देखते हैं यहाँ पर थ्री और टू आपके जनरली आ जाएंगे, थ्री और टू यहाँ पर फैक्टर आ जाएंगे। अब हम दोनों को कंपेयर करेंगे तो माइनस टू यहाँ पर माइनस थ्री में से बड़ा है minus two, minus two minus two में से यहाँ पर ये इक्वल आ गया, माइनस वन बाई थ्री और माइनस थ्री में से यहाँ पर जो बड़ा है वो हमने कहा यहाँ पर छोटा नंबर यानी माइनस वन बाई थ्री, और इन दोनों में यहाँ पर ये आ जाएगा minus one by three, minus one minus two से बड़ा है। तो आपको सिंपली आ जा, आ जाएगा एक्स बड़ा भी है और इक्वल है वाई से, आपका answer simple guys. Next question देखते हैं यहाँ पर, अगेन यहाँ पर माइनस और प्लस का आ गया, देखिए माइनस और प्लस का साइन, तो आपका जो फैक्टर आएंगे वो प्लस प्लस में आएंगे। तो थ्री और एट में अगर हम निकालेंगे, थ्री और एट में फैक्टर निकाल देते हैं, थ्री वन जा थ्री, टू फोर जा फोर, वन जा फोर, तो यानी कि सिक्स और फोर आपके फैक्टर आ जाएंगे, सिक्स और फोर और यहाँ पर थ्री आपका तो आएगा ही, यानी कि टू और फोर बाय थ्री ये हम लिख देंगे, टू और फोर बाय थ्री। नेक्स्ट है आपका फिफ्टीन और टू, फिफ्टीन और टू जल्दी से करते हैं यहाँ पर, थ्री फाइव जा फाइव वन जा फाइव और टू यानी कि सिक्स और फाइव आपका फैक्टर आ गए, सिक्स और फाइव यानी कि टू थ्री थ्री और फाइव बाई टू। अब देखिए यहाँ पर जल्दी से कंपेयर करते हैं, टू और थ्री में से यहाँ पर थ्री है यहाँ पर बड़ा, टू और फाइव बाई टू में से यानी कि टू पॉइंट फाइव ये है बड़ा वाई। फिर हम करते हैं फोर बाई थ्री यानी कि one point six something, one point six और थ्री में से यहाँ पर जो बड़ा है वो आएगा थ्री। जैसे ही आपका आए कि यहाँ पर एक सूरत में यहाँ पर एक्स बड़ा हो रहा है, दूसरे उसमें वाई बड़ा हो रहा है, तो सिंपल यहाँ पर जो आंसर आ जाएगा आपका वो है आपका सी एंड डी आता है यहाँ पर जनरली। पर देख लेते हैं यहाँ पर फिर से कि क्या हम सही कर रहे हैं। यहाँ पर जो आंसर था ये पहले में टू और फोर बाय थ्री, दूसरे में था आपका फाइव बाय टू और थ्री। टू और थ्री को हमने यहाँ पर किया तो जनरली जो बड़ा है वो थ्री आया।
और यहाँ पर टू और टू पॉइंट फाइव को करेंगे तो y बड़ा आया, वन पॉइंट सिक्स को टू पॉइंट फाइव से करेंगे तो यहाँ पर बड़ा, यहाँ पर ये आया फाइव पॉइंट टू, और यहाँ पर टू और जैसे हमने थ्री को कहा यानी कि बड़ा आया थ्री। तो जनरली जब आंसर आ जाएगा आपका y बड़ा है x से, यानी कि डी। गाइस आपको तरीका पता चल रहा होगा, थोड़ी थोड़ी गलती हो रही है यहाँ पर, पर आपको मैं भी यहाँ पर कर ही रहा हूँ आपके साथ ही, तो चीज़ें आपको देनी है ध्यान से। अब प्रैक्टिस अगर होगी आपकी तो बहुत जल्दी आपका जो एक्यूरेट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। अब देखते हैं यहाँ पर ये बहुत ही सिंपल है, x square equal to one two nine six. इससे पहले मैं आपको थोड़ा एक समझा देता हूँ। एक्स स्क्वायर जनरली अगर हम करें नाइन तो यहाँ पर जो फैक्टर आएंगे वो आएंगे प्लस थ्री माइनस थ्री। अब आप बोलोगे कि माइनस थ्री क्यों आया, आपको पता होगा कि अगर हम माइनस थ्री माइनस थ्री को इंटू करेंगे तो आंसर आएगा आपका नाइन, और जो ये माइनस माइनस के जो साइन है वो आ जाएगा प्लस। सिमिलरली थ्री को थ्री से इंटू करेंगे तो सिंपल यहाँ पर नाइन और प्लस का नाइन। तो उसी तर, उसी तरीके से यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर है इसके जो साइन आएंगे वो आएंगे प्लस और माइनस, प्लस और माइनस। वन टू नाइन सिक्स का स्क्वायर, स्क्वायर रूट करेंगे यहाँ पर तो आएगा आपका थर्टी सिक्स, माइनस थर्टी सिक्स और प्लस थर्टी सिक्स। अब y तो थर्टी सिक्स है ही, तो सिंपली आप कंपेयर करेंगे थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स को इक्वल है, माइनस थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स में यहाँ पर y थर्टी सिक्स बड़ा है, तो यानी कि जो आंसर आएगा आपका वो सिंपली आएगा कि y बड़ा है और इक्वल है x से, यानी कि y बड़ा है इक्वल से x से। अब एक और चीज़ है यहाँ पर गाइस, अगर यहाँ पर x क्यूब हो जा एट तो तब आपका आंसर आता माइनस टू सिंपल, सिर्फ अगर यहाँ पर माइनस लिखा रहता है तो माइनस टू आता है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि माइनस टू माइनस टू जब इंटू करेंगे तो आएगा फोर, अब फिर फोर से इंटू करेंगे माइनस टू यानी कि माइनस एट, तो उस सूरत में यहाँ पर जो फैक्टर आएगा वो आएगा एक ही, ये आपको ध्यान देना। तो गाइज ये था आज का सेशन, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। थोड़ी गलती भी है यहाँ पर थोड़ी थोड़ी, पर आप देख लीजिएगा उसको, और यहाँ पर सही करके मैंने दे दिया है। अब फैक्टर जो है वो आपको सही से यहाँ पर लिखना है। जो फैक्टर है शुरू में गलत हो गया था, फैक्टर है plus minus plus minus plus plus minus minus, ये सीधा ऊपर minus minus plus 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 minus plus और प्लस माइनस आपके फैक्टर है, ये आपको ध्यान देना है। So thanks for watching and have a great day.